होता है।
देखो चिल वेंट का रोल जो है ना वो उन casting में आता है कि जहाँ पे वॉल थिकनेस कम होती है। ये तो बेसिक रूल हो गया समझ के।
हम्म।
चिल वेंट हम वहाँ पे दे रहे हैं कि जहाँ हमें कम समय के अंदर में एयर जो है ज़्यादा निकालनी है, कम समय में ज़्यादा एयर निकालनी है, ठीक
निकालना।
हम्म।
है। अब जैसे कि ये तो मालूम है तुम्हारे को कि जितना हमारा कैविटी का वॉल्यूम होता है, ठीक है ना, उतना ही उसके अंदर में एयर रहता है भरने से पहले, ठीक है।
हाँ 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 हाँ।
और अगर हमारा एल्युमिनियम अलॉय का वॉल्यूम कैविटी में भरने के लिए पॉइंट जीरो फोर सेकंड ले रहा है तो उससे बहुत कम समय में एयर हमें निकालनी पड़ेगी, क्योंकि वो अगर वॉल्यूम का कंपैरिजन करोगे तो हमारा एयर का वॉल्यूम कई गुना होता है मेटल के वॉल्यूम से, है ना, तीन गुना होता है एयर का वॉल्यूम।
हम्म। बाहर निकालना। तीन तीन गुना होता है। हाँ
तो ये मान के चलो कि उतने ही कम समय में हमें एयर निकालनी होती है कैविटी से, ठीक है।
हाँ।
और ये आप मान के चलो कि ज़्यादातर पतली जो थिकनेस होती है, कम वॉल थिकनेस की casting होती है, उस केस में जो है ये ज़्यादा बनता है चिलवेंट का जो प्रोविजन है।
हम्म
तो चिलवेंट क्या है कि उन casting में हम देते हैं कि जिसके अंदर में जल्दी एयर निकालनी है हमें, और एयर जल्दी निकलेगी तभी हमारी कैविटी भी फिल होगी।
हम्म हम्म
कई बार क्या होता है कि कैविटी हमारी फिल नहीं हो रही, कम वॉल थिकनेस की है तो फिल नहीं हो रही, तो हम कहते हैं कि नहीं यार इसमें ना टेम्परेचर मेंटेन नहीं हो रहा, तो इस वजह से ये फिल नहीं हो रही।
हम्म हम्म।
बट हमें ये भी मालूम होना चाहिए कि ये कम समय में भरनी चाहिए, और कम समय हम सोचते हैं कि सिर्फ प्लंजर की स्पीड बढ़ा के जो है हम लोग आ, कम समय कर सकते हैं।
मेंटेन कर कर।
नहीं, आप एयर जल्दी निकाल दो,
अच्छा।
कम स्पीड लगानी पड़ेगी आपको, प्लंजर की स्पीड कम लगानी पड़ेगी अगर आपने एयर जल्दी निकाल दी उसमें से, क्योंकि ये तो तय है कि एयर निकलेगी तभी मेटल फिल होगा, एयर के रहते रहते वहां पे मेटल फिल नहीं हो सकता।
हम्म। हाँ हाँ। हम्म
तो एयर जितना जल्दी निकाल दोगे उतना जल्दी मेटल फिल हो जाएगा, तुम्हें मशीन की पावर कम लगानी पड़ेगी।
हम्म हम्म।
तो चिलवेंट उस केस में भी जो है हेल्प करता है कि एयर जल्दी निकाल देगा। भाई हमारा एयर वेंट में तो रिस्ट्रिक्शन होता है कि पचास माइक्रोन ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट वन का जो है आप एयर वेंट दे सकते हो उसके अंदर में। ये तो आप उसके अंदर चार चार पाँच पाँच एम एम के जो है डीप काट के और एयर वेंट से निकाल सकते हो, और बिना फ्लैश मारे जो है, ठीक है ना, क्योंकि इसका जिग जैग पाथ होता है चिलवेंट का, तो आपकी वो मेटल को भी बाहर नहीं जाने देता है ना।
हाँ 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 हाँ।
अच्छा, ये अ, जो जिगजैग वाला जो फॉर्म है इसका इसका भी मतलब अपना एंगल, इसका भी कुछ होता है?
हाँ हाँ बिल्कुल एंगल में ही रहते हैं ये। जनरली तो लोग जो है ना इसको ऐसे डिज़ाइन कर लेते हैं कि क्योंकि चिलवेंट की तो कई सारी लेयर होती हैं, ऐसी लेयर होती है ना, पर जनरली लोग क्या करते हैं इसको यहाँ पे <coughs> कि शुरुआत वाला जो होता है ये पैंतालीस डिग्री का रहेगा।
हाँ हाँ
मान लो अगर टोटल यहाँ पे छः हैं तो शुरुआत वाले ये जो एंगल है ये पैंतालीस डिग्री का रहेगा और उसके बाद में ये डिग्री कम करते रहते हैं, यानी कि शुरुआत में रिस्ट्रिक्शन जो है ज़्यादा रहे और बाद में जो है फिर ये कम होती जाए निकलने की।
हाँ हाँ हाँ।
इस तरीके से इसको डिज़ाइन करते हैं चिल वेंट को जो है कि मतलब मेटल को शुरुआत में तो रिस्ट्रिक्ट ज़्यादा करे और बाद में जो है फिर उसको एंगल कम कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है वो निकल जाए आराम से एयर जो है, क्योंकि लास्ट में जाते जाते एयर का pressure जो है फिर वो ड्रॉप हो जाता है, कम हो जाता है।
इसमें थोड़ा देखना है सर, ये स्टार्टिंग में बारह डिग्री है।
<clears throat> क्या है ये चिलवेंट है ना?
हाँ, और लास्ट में अठारह डिग्री है।
हाँ, बढ़ गया ना एंगल, मतलब ज़्यादा फ्लैट हो गया, यही कह रहे हो ना?
हाँ हाँ हाँ,
शुरुआत में ज़्यादा खड़ा है और फिर फ्लैट कर दिया एंड में जाते जाते।
खड़ा है। हाँ,
हाँ, तो वही मैं बता रहा हूँ कि जो बेसिक प्रिंसिपल रहता है यही रहता है कि शुरुआत में तो रिस्ट्रिक्शन ज़्यादा रहे और लास्ट में निकलते निकलते जब pressure ड्रॉप हो जाए तो फिर वो एंगल कम कर देते हैं।
ज़्यादा स्टार्टिंग में। हाँ,
ये कम कर देते हैं मतलब उसको स्लोप ज़्यादा दे देते हैं, स्लोप ज़्यादा दे देते हैं, ये
मतलब स्लोप। इसमें क्या है? इसमें तो पहले मतलब अ, कम है ना।
इसमें वो वही। हाँ, एंगल कम है तो मटेरियल यहाँ, हाँ
मतलब स्लोप कम है
हाँ, मतलब अचानक ही बाद में ज्यादा देकर भी क्या करेंगे, बात ये है,
यहाँ पे यही है ना, मटेरियल आके
बिल्कुल।
जब पहले ही ज्यादा
यहाँ पे
यहाँ रिस्ट्रिक्शन मेटल को रोकता है,
है।
टकराएगा,
हाँ टकराएगा,
हम्म।
टकराएगा और उसके बाद फिर धीरे धीरे स्लो होगा।
धीरे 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 कम होता जाएगा, ज़्यादा मेटल बाहर निकल जाएगा, नहीं एयर निकालने का मीनिंग है,
हाँ, नहीं तो फिर ज्यादा मटेरियल निकाल, इसका कोई तो मतलब है नहीं, सिर्फ एयर निकालने का है। तो यहाँ के एक स्टॉपर टाइप का स्लो किया जाता है, स्पीड स्लो कर दिया फिर उसके।
स्टॉपर टाइप का दिया, बिल्कुल बिल्कुल। दूसरा इसके अंदर में क्या है कि चिलवेंट को हमेशा ठंडा रखने की कोशिश करनी चाहिए। तुमने देखा होगा इसमें कूलिंग लगी होती है अलग से, ठीक है ना।
हाँ, तो इसमें अच्छा।
<clears throat> इसको ठंडा रखना चाहिए चिलवेंट को हमेशा। तुमने देखा होगा कि जिनमें कूलिंग नहीं लगी भी रहती है और लगी भी रहती है, और जो चिलवेंट चलाते हैं उन लोगों को ज़्यादातर दिक्कत आती है, चिलवेंट फंस जाता है जी, चिलवेंट चुपका रह जाता है जी।
हम्म।
वो तभी चुपकेगा जब वो हीट हो जाएगा, ठंडा नहीं रहेगा।
अच्छा।
एक तो ये प्रॉब्लम होगी कि चुपका रह जाता है, पर एयर आराम से निकल जाए उसके लिए भी इसका ठंडा रहना बहुत ज़रूरी है चिलवेंट का।
हम्म हम्म
चिल वेंट, ठंडा रास्ता, ठंडा रहना चाहिए।
हम्म।
ये कॉन्सेप्ट क्या है इसके पीछे में कि <clears throat> एक कमरा कोई गर्म कर दो और एक कमरा है कोई ठंडा, तो वो ठंडा और गर्म है क्यों?
हाँ। हम्म हम्म।
अगर आप एक कमरा गर्म है और एक कमरा है ठंडा, तो वो ठंडा क्यों है और ये गर्म क्यों है, बता सकते हो? ये गर्म इसलिए है क्योंकि इसके अंदर एयर का फ्लो नहीं है, और वो ठंडा इसलिए है क्योंकि उसके अंदर एयर का फ्लो है।
बोलो। हाँ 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 हाँ, बोल।
आप एक कमरा है, इसको बंद कर दो चारों तरफ से, कोई एयर मत जाने दो इसमें, और एक कमरा रोशनदान, दुनिया भर की खिड़की विड़की बनाओ, कौन सा कमरा ठंडा रहेगा?
रोशनदान वाला।
रोशनदान वाला। तो एयर यानी कि उसमें से एयर फ्लो हो रही है, इसमें से एयर फ्लो नहीं हो रही है, इसीलिए इसका ठंडा रहना बहुत ज़रूरी है और इसीलिए इसका नाम चिल वेंट है। ये है कॉन्सेप्ट इसके पीछे। <clears throat>